कि निपिजी बॉनिंग आने जी मॉनिक साथ पहले तो सभी महिला को आप सभी जी के दर्शकों महिला दर्शकों को बहुत बढ़ाई और जो सीमी जी ने कहा कि हर दिन वोमेंस डे है तो मैं आने जी डिमपी जी कुना राकेश जी और अमीना जी से पूछना जाता हूं कि इसम तो कि दो दिन पहले इसने एक निगेटिव ब्रेकडाउन दिया था तो मेरा मानना है कि 1721 के स्टॉप लोस के साथ बिक्वाली करनी चाहिए 1680 के पहले टागेट्स देखने को मिल जाने चाहिए शायद इसके नीचे भी जाते हुए हम देखेंगे दूसरा रहेगा बाय जो ए पहले बागेट के लिए एक बार आप स्टॉप लोस भी नोट कर ले 1721 कि आपका दूसरा शेर एक बार में को वापिस से बता देजाए उसके लेवल्स भी मैं भूल गया हूँ हूँ है एक और विमान इनका जमीन पर आ चुका उनटी है स्टॉप लोस 1330 टागेट 1375 ठीक है इस पर राय लेना चाता हूँ जरा किरिन जी इस पर राय दीजिए एक और विमान इनका जमीन पर आ चुका उनटीस हो चुके एक बिल मिलाकर अब तक उनटीस बताइए स्टॉप में कमज़ूरी होगी क्या क्या करना है आज डाइपर से नीचे खुलने के संकित दे रहा है जिए एक रिंज में ट्रेड कर रहे हैं दो सौपचास अन्द हैर से दो सौबईस दो सोबीस ऑन्द लोर से एंड़ ऑन्हाइर से थे तो मेरा मानना है कि बेच की काम करना चीए दो सौपचास की ऊपर आपका स्टॉप लोस होना चाहिए और एक्सपेक्ट कर सकते हैं 222 पुल बैक तो नहीं दिखा देगा इबर किरन जी जिरा जेट एवेज देखिए 237 पे चल रहा है क्या इंट्राडे ट्रेड के लिए इबर पॉजिशन ले सकते है कोई स्टॉपलस निरभाय का बनता हो इंट्राडे ट्रेड ही लेना है बस नई मुझे अभी भी कंफर्ट नहीं है जेट में कोई बहुत बड़ी मूव देलाएगा ऐसा नजर नहीं आ रहा है पर डिमपी जी मैं एक बिगुल बजा रहा है बिगुल बजा रहे हैं बिगुल बडाय किरन जी डिम्पी जी इनफोसिस बेचना है इनफोसिस अभी बेचना है पाचसो पंद्रह कैश मार्केट पाचसो पंद्रह साड़े-पंद्रह पे कैश में ट्रेड कर रहे है पाचसो शाथसो बाइस में आपको stop gloss लगाना है इसने एक बहुत ही important trend reversal price pattern जिसको हम head and shoulder कहते है उसका breakdown दिया है और मेरा मानना है कि ये काफी नीचे के स्थर दिकत दिला था नजर आ जाना चाहिए 706 के पहले targets रहेंगे और दूसरा target रहेगा करीबन 696 का तो ये targets मानने के चलने चाहिए Infosys Bikwali की सला है किरेंज जी एक बार जार सन फार्मा की रहा है आपने एक बार कुनाल जी को जब पुत्र रतन की प्राप्ति उती शेहर उनको gift के तौर पर भी दिया था शायद बिल्कुल बिल्कुल मेरा मानना है कि बाय करके ही चलना चाहिए ये दो दिनों का consideration देखने के मिल रहा है परसो जो एकदम से डिमांड आ गया है कल उसकी यूटन लेता है थोड़ा सा नजर आया पर major supports तोड़े नहीं है तो मेरा मानना है कि ये accumulation zone में ही है आपका positional view जो है उसका stop loss रहेगा करीबन 4.42 जो की cash levels की बात कर रहा हूँ 10 रुपए नीचे और मेरा मनना है कि ये eventually वापिस एक बार 4.66 तक test करते है नजर आ जाना चाहिए आज या कल तक यानि सुमवार तक पर ये chart pattern काफी strong है तो मेरा जो mid term target था कि करीबन 4.85 से 4.90 वो तो हासिल होता नजर आ जाना चाहिए ठीक है आपका target वापिस से चीव हो सकते हैं तो इसलिए